नमस्कार, मैं रुपेश कुमार उड़ान आईएएस के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभी को ज्ञात है, हमारी संस्थान के द्वारा CGPSC PRE एवं आगामी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण वीडियो सीरीज चलाई जा रही है, जिसके तहत आज मैं आपके समक्ष भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर उपस्थित हुआ हूं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी है। हमारी संस्थान के द्वारा CGPSC PRE एवं व्यापम का संयुक्त रूप से एक बैच प्रारंभ की जा रही है। यह बैच मुख्य रूप से 22 दिसंबर को प्रारंभ की जाएगी। इसका जो समय होगा सुबह साढ़े सात से साढ़े दस बजे के मध्य होगा। यह बैच हमारी जो हेड ऑफिस है रजबंधा मैदान जयस्तंभ चौक के पास, वहां पे प्रारंभ किया जाएगा। इस बैच की खासियत ये होगी कि ये ऑफलाइन के साथ साथ आपको ऑनलाइन सुविधा भी उपलब्ध हो जाएगी। साथ साथ जो भी क्लास में अध्ययन करवाया जाएगा उसका आपको पीडीएफ नोट्स भी उपलब्ध हो जाएगा। और अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की ओर। हमारा पहला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था। यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिया गया है कि असहयोग आंदोलन चल रहा था भारत में। असहयोग आंदोलन की शुरुआत होती है 1 अगस्त 1920 को। ये असहयोग आंदोलन मुख्य रूप से गांधी जी का प्रथम राष्ट्रीय आंदोलन होता है, गांधी जी का प्रथम राष्ट्रीय आंदोलन। साथ साथ इसी आंदोलन पे गांधी जी नारा देते हैं, एक वर्ष में लेकर रहेंगे स्वराज, एक वर्ष में स्वराज की प्राप्ति, स्वराज की प्राप्ति, ऐसा एक घोषणा किया जाता है। बात करें इस आंदोलन के श्रृंखला का, तो ये जो आंदोलन होता है मुख्य रूप से अच्छा खासा चरम पे रहता है, क्योंकि इस आंदोलन के दौरान मुख्यतः जैसे कि राष्ट्रीय विद्यालय की स्थापना, पंचायतों का गठन, साथ साथ हिंदू मुस्लिम एकता पे बल, हिंदू मुस्लिम एकता पे बल, सरकारी पदों का त्याग, वकालत का त्याग, क्योंकि ये जो घटना हुआ था असहयोग आंदोलन, ये कारण क्या था अगर देखा जाए, इस असहयोग आंदोलन के कारण की बात करें तो एक मेन कारण था रोलेट एक्ट, जिसको काला कानून की संज्ञा दी गई। इसी के वजह से एक घटना होती है जिसको बोलते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड, जलियांवाला बाग हत्याकांड, और एक होता है आपका खिलाफत आंदोलन। ये मेन कारण था जिसके वजह से भारत में असहयोग आंदोलन क्या हुआ, सक्रिय होता है। ये आंदोलन मुख्य रूप से अपने चरम पे होता है और पाँच फरवरी, 5 फरवरी 1922 को एक जगह है चौरा चौरी उत्तर प्रदेश पे, यहाँ पे क्या होता है, आंदोलनकारियों के द्वारा एक पुलिस स्टेशन को आग के हवाले कर दिया जाता है, जिसमें पुलिस वालों की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। अब ये घटना हिंसा वाला हो गया। अब गांधी जी ठहरे अहिंसावादी, तब वहां पे गांधी जी के द्वारा इसके एक हफ्ते बाद 12 फरवरी 1922 को इस असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया जाता है या तो रद्द कर दिया जाता है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए असहयोग आंदोलन के वापसी का कारण क्या था, तो चौरा चौरी घटना थी वहां। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, आपका बी आंसर आपका सही होगा वहां पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली का नाम जुड़ता है? अरुणा आसफ अली मुख्य रूप से अगर देखें भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन 1942, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन जो है तीन चरण में क्या होता है, संचालित होता है 1942 में। पहला चरण होता है अगस्त क्रांति, जो 8 अगस्त को प्रारंभ होता है, 8 अगस्त को। इसमें क्या होता है, मुख्य रूप से जो प्रमुख नेता होते हैं उन लोग इसको प्रारंभ करते हैं। जैसे ही प्रारंभ होता है तो ब्रिटिश सरकार क्या करती है, एक ऑपरेशन चलाती है, operation zero hour, operation zero hour ये ब्रिटिश सरकार चलाती है और इसके तहत जितने भी प्रमुख नेता होते हैं उनको क्या की जाती है, गिरफ्तार कर लिया जाता है। मतलब ये आंदोलन कैसा हो गया, नेतृत्वहीन, जिसके वजह से भारत छोड़ो आंदोलन का कोई भी नेतृत्वकर्ता नहीं माना जाता है। दूसरा जो ये चरण था ये होता है समानांतर सरकार, जैसे कि बलिया से चित्तू पांडे, सतारा महाराष्ट्र से why we Chauhan, Satish Sawant Tamluk वाले क्षेत्र से। तो ऐसे क्या है, बहुत जगह क्या हुआ, समानांतर सरकार का गठन किया गया। जो तीसरा जो चरण होता है वो होता है मुख्य रूप से आपका भूमिगत रेडियो संचालन, भूमिगत रेडियो संचालन। इसके तहत मुख्य रूप से तीन नाम इंपॉर्टेंट हैं। एक नाम आप पढ़ते हो उषा मेहता, उषा मेहता जी का। एक नाम पढ़ते हो जयप्रकाश नारायण का, जयप्रकाश नारायण, और एक नाम आता है किनका, अरुणा आसफ अली। तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार अगर देखें तो अरुणा आसफ अली किनसे जुड़े हैं, तो भारत छोड़ो आंदोलन से क्या है वो संबंधित है वहां पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने वांछित उद्देश्य की प्राप्ति के लिए भूख हड़ताल अपनी पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग कहां और कब किया था? अगर सर्वप्रथम की बात करें तो गांधी जी जब अफ्रीका पे रहते हैं तो अफ्रीका पे वर्ष 1908 पे जोहान्सबर्ग नामक क्षेत्र है, वहां पे इसका प्रयोग करते हैं, जोहान्सबर्ग पे। लेकिन बात करें भारत में तो भारत में 1918 जब अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में क्या करते हैं, इसका प्रयोग करते हैं। तो यहाँ ऑप्शन देखो, यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका के नटाल 1906 ये गलत है, चंपारण सत्याग्रह पे ये गलत है, दक्षिण अफ्रीका के केप टाउन ये गलत है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या है आपका, ये सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी आंसर सही होगा वहां पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों का सही उत्तर का चयन करना है। यहाँ पे एक दिया गया है पूना पैक्ट। पूना पैक्ट मुख्य रूप से सितंबर 24 सितंबर 1932 को होता है। किसके मध्य होता है? गांधी और अंबेडकर जी के मध्य। गांधी और अंबेडकर जी के मध्य। तृतीय गोलमेज सम्मेलन में जो सांप्रदायिक पंचाट की घोषणा की जाती है, जिसके विरोध में गांधी जी आंदोलन करते हैं, उस समय जेल पे रहते हैं, कहाँ पे? पूना के जेल पे। तब वहां पे गांधी जी और अंबेडकर जी के मध्य जो समझौता होगा वो पूना पैक्ट या तो पूना समझौता के नाम से जाना जाता है। गांधी इरविन समझौता ये होता है 5 मार्च 1931 को, ये वाली घटना होती है। जब प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस से कोई भागीदारी नहीं होता है, अर्थात गांधी जी भी नहीं जाए रहते हैं, जिसके वजह से प्रथम गोलमेज सम्मेलन असफल हो जाती है। तब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में जाने के लिए उनको मनाया जाता है और इस समय गांधी जी दांडी यात्रा कर रहे होते हैं। तब यहीं पे 5 मार्च 1931 को क्या होता है, एक संधि होता है गांधी और इरविन, जो कि उस समय के वायसराय होते हैं, वो क्या कहलाता है, गांधी समझौता। क्रिप्स मिशन मार्च 1942, ये क्रिप्स मिशन 1942 में आता है मुख्यतः। सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसकी शुरुआत होती है 6 अप्रैल 1930 को। 6 अप्रैल 1930 को क्या होगा, ये प्रारंभ होगा मुख्य रूप से दांडी से। जब दांडी यात्रा करता है साबरमती से कहाँ तक, दांडी तक। तो जब 6 अप्रैल को पहुंचकर नमक कानून तोड़ता है, उस दिन से क्या हो जाता है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत होती है। तो यहाँ पे यहाँ पे क्रम जमाना है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहला कौन सा घटना घटी है, तो अब अगर देखेंगे सबसे पहला ये सविनय अवज्ञा आंदोलन, दूसरी घटना देखेंगे तो ये आपका गांधी इरविन समझौता, तीसरा ये पूना पैक्ट और चौथा है आपका ये भारत ये वाला क्रिप्स मिशन वाला। तो यहाँ पे देखो चार दोनों में ऑप्शन है, वहाँ पे दो दोनों में ऑप्शन है, फिर आता है आपका एक, तो ये और ये, तो ऑप्शन नंबर सी कि आपका ये सही होता है यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गांधी जी के संघर्ष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। चार कथन दिया गया है, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह, रॉलेट एक्ट और खेड़ा सत्याग्रह। फिर दिया गया क्या, गांधी जी के उपयुक्त संघर्षों का सही कालानुक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है। मैं पिछले वीडियो में पढ़ाया था, गांधी जी जब 1915 पे आते हैं भारत, तो याद करना है आपको कि क्या काटेंगे, केक काटते हैं। बता दिया था मैं, केक। सी से क्या है आपका, चंपारण ए से क्या है आपका अहमदाबाद, अहमदाबाद और के से क्या है आपका खेड़ा सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह मुख्य रूप से 1917 पे, अहमदाबाद फरवरी 1918 और खेड़ा सत्याग्रह मार्च 1918। ये तीन तो आपको याद ही होगा, केक जो कटवाए थे गांधी जी से, तो ये याद करना। एक दिया रोलेट एक्ट, तो ये कब आता है? मार्च 1919 को ये होता है। तो वहां पे देखो केक से याद करना है आपको, पहला चंपारण है तो सबसे पहला ए आएगा। दो देखो कहाँ पे है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे है। अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन दो नंबर पे आएगा, तो यहाँ पे देखो एक, तो आंसर क्या हो जाता है आपका ये सही, तो बी आंसर क्या है आपका सही होता है वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से विचार कीजिए। देखो ये जो क्वेश्चन है आपके लिए जो आज लाया गया है, वो पिछली वीडियो में जो मैंने आपके लिए गांधी जी के प्रमुख आंदोलन, चाहे क्षेत्रीय चाहे राष्ट्रीय आंदोलन की बात करें, वो जो वीडियो बनाया था उसका ही क्या है यहाँ पे प्रश्न है। तो आप उस वीडियो को अगर देखे होंगे तो ये आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा यहाँ पे। तो देखो, वे जनवरी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, सही है, मैं पिछली वीडियो में पढ़ा चुका हूँ। 9 जनवरी 1915 को गांधी जी का आगमन होता है कहाँ पे? भारत पे। दूसरा देखो, सत्याग्रह का पहला प्रयोग गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में चालू किया था, याद होगा आपको वर्ष 1906 जोहान्सबर्ग में बताया था मैं, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका के लौटने के बाद उनकी पहली और महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपस्थिति बीएचयू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय पे हुआ था 1916 पे। मैं बता चुका हूं कि जनता को पहली बार संबोधित वहीं पे किए थे गांधी जी। तो एक दो तीनों क्या है आपके सही है, तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा आपका, ये सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीसवीं सदी के बिहार के नील किसानों के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। इसको भी पढ़ाया गया चंपारण सत्याग्रह वहां पे, तो देखते हैं। पहला, चंपारण नील किसानों को अपनी जमीन का तीन बटे बीसवें भाग, जिसको मैंने बताया था तीन कठिया प्रणाली, तीन कठिया प्रणाली, तीन कठिया प्रणाली जिसके तहत विरोध हुआ था, नील की खेती करने के लिए बाध्य की जाती थी, तो पहला ऑप्शन सही है। ब्रिटिश सरकार ने नील किसानों की समस्याओं की जांच हेतु एक समिति बनाई थी जिसके सदस्य गांधी जी भी थे। हाँ, ये भी शामिल थे वहां पे, गांधी जी शामिल थे, तब जाके उनकी मांगों को क्या किया गया था, स्वीकार किया गया था। तो एक और दो क्या है आपका यहाँ पे सही है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या है, ये सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तेरह अप्रैल 1919 को अमृतसर के जलियांवाला बाग में लोग किस कारण एकत्र हुए थे? तेरह अप्रैल 1919 को जो घटना होती है जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाना जाता है, किस कारण से वहां पे उन लोग उपस्थित हुए थे? तो मैं बता चुका हूं, जब रोलेट एक्ट आया था, रोलेट एक्ट 1919 में, तब इसके विरोध में वकीलों ने क्या किया था, आंदोलन किया था। इसके अलावा नेताओं ने भी किया था। तो मुख्य रूप से दो व्यक्ति, एक मैंने बताया था सैफुद्दीन किचलू, सैफुद्दीन किचलू और एक नाम सतपाल सिंह, दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसके विरोध में लोग क्या हुए थे, एकत्रित हुए थे। तो ऑप्शन नंबर देखो सी ऑप्शन क्या है, ये आपका सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है आपको, ठीक है। यहाँ पे एक तरफ सूची वन दिया गया है और एक आपका सूची दो है, आपको दोनों में मैच करना है। देखेंगे पहला रोलेट एक्ट कब आया था, अभी मैंने बताया वर्ष 1919 को। नमक मार्च या नमक कानून कब किया गया था, 1930 में। चौरी चौरा घटना मैंने बताया 1922 में। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 पे होता है। तो यहाँ पे देखो ए का फोर कहाँ पे है, ए का फोर ये देखो, बी का थ्री दोनों जगह पे है, बी का थ्री, सी का वन, तो सी का वन यहाँ पे बस है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये ए सही हो जाएगा वहाँ पे। तो इस प्रकार से आपको ऑप्शन मैच करना है, तब जाके ये आपका आंसर बनेगा वहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और राजेंद्र लाहिड़ी के बीच क्या समानता है? ये तीन जो व्यक्ति है उनके बीच किस प्रकार की समानता पाई जा रही है? तो यहाँ पे ऑप्शन देखो, उन्होंने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था क्या? नहीं, वहां पे भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त जाते हैं वहां पे। वे स्वराज पार्टी के संस्थापक सदस्य थे क्या? नहीं, स्वराज पार्टी के संस्थापक सदस्य में मोतीलाल नेहरू और आपका नाम आता है किसका, सी आर दास का। वे हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक है क्या? आप पढ़ते हो H R A, Hindustan Republic Association, संस्थापक में तो नहीं है बल्कि सदस्य थे जरूर। संस्थापक के अंतर्गत आप पढ़ते हो मुख्य रूप से चंद्रशेखर आजाद, सचिंद्रनाथ सान्याल, इन लोग का नाम आता है मुख्यतः वहां पे, लेकिन इन लोग सदस्य थे वहां पे। इनकी खासियत ये है कि इन्हें काकोरी षड्यंत्र मामले में क्या किया गया था, आरोपी सिद्ध किया गया था और इन लोगों को फांसी दी गई थी काकोरी ट्रेन कांड पे। तो राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और राजेंद्र लहरी, और एक नाम रहता है आपका बिस्मिल्लाह खां, जहाँ पे चारों लोगों को क्या दी गई थी, फांसी दी गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी क्या है आपका, ये सही है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संदर्भ में उषा मेहता की क्या ख्याति प्राप्त है? तो ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूं, मैं पिछले दो स्लाइड पहले आपको ये समझा चुका हूं कि उषा मेहता किससे संबंधित है। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, देखते हैं कितना आंसर सही होता है वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1942 भारत छोड़ो के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक टिप्पणी सत्य नहीं है? यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा कथन सही नहीं है, जो नहीं है बोला जाता है उसको अंडरलाइन पहले कर लिया कीजिए आप, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यह आंदोलन अहिंसक था, अहिंसक कहने का मतलब है किसी प्रकार का अहिंसा नीति अपनाई गई थी? नहीं, ये आंदोलन हिंसक प्रवृत्ति था, क्योंकि इसी आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था, करो या मरो, तो गांधी जी बोल रहे हैं मतलब, ठीक है। उसका नेतृत्व तो महात्मा गांधी ने किया था क्या? नहीं, मैंने बताया कि इस आंदोलन के जितने भी नेता थे, प्रमुख नेता, वो पहले दिन 8 अगस्त को जब चालू होता है तो ऑपरेशन जीरो आवर के तहत क्या की जाती है, उनकी गिरफ्तार की जाती है, तो कोई भी नेतृत्वकर्ता नहीं था, तो ये कथन गलत हो गया। यह आंदोलन स्वतः प्रवर्तित था, हाँ स्वतः प्रवर्तित था। इसमें जन सामान्य अप्रत्याशित भागीदारी निभाई थी, सभी लोगों ने क्या निभाई थी, मुख्य रूप से भागीदारी निभाई थी। तो ऑप्शन नंबर बी देखो यहाँ पे क्या हो जाता है आपका, ये गलत हो जाता है, ठीक है। तो ये आंसर क्या है आपका, ये सही होता है वहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया था? जब भारत में घोषणा हो जाती अंतरिम सरकार का, जब उनको नेतृत्व नहीं मिलता है तो मुख्य रूप से जिन्ना, जो कि मुस्लिम लीग के थे, जिन्ना के आह्वान पर 16 अगस्त वर्ष 1946 को क्या मनाया गया था आपका प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस। और इसी दिन क्या नारा दिया गया था, लड़ कर लेंगे पाकिस्तान, लड़ कर लेंगे पाकिस्तान करके नारा दिया गया था। और इसका जो प्रमुख प्रभाव कहाँ पड़ा था, नोआखली और ढाका वाले क्षेत्र पे, नोआखली और ढाका, जो कि मुख्य रूप से बंगाल का उस समय क्षेत्र था, जो अभी वर्तमान में कहाँ पे है तो बांग्लादेश में स्थित है, जहाँ पे लगभग हजारों की संख्या पे क्या हो जाती, मृत्यु हुआ था हिंदू सैन्य, हिंदुओं का वहां पे, ठीक है ना। तो ये आप याद करना है 16 अगस्त 1946 को। ऑप्शन नंबर ए क्या है आपका, ये सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, असहयोग आंदोलन के संदर्भ में है, फिर से वही आ रहा है, मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। असहयोग आंदोलन के संबंध में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे पहला दिया असहयोग आंदोलन 1920 में शुरू हुआ था, बिल्कुल सही है, 1 अगस्त 1920 को मैंने एक्सप्लेन किया है। इस आंदोलन को चलाने के लिए गांधी जी के द्वारा तिलक स्वराज कोष की स्थापना की गई थी, ये भी सही है। इस आंदोलन के दौरान खादी स्वतंत्रता का प्रतीक बन गया था। आप देखे होंगे उस समय खादी वस्तुओं का प्रचार प्रसार, चरखा मुख्य रूप से उसका प्रयोग किया गया था। तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन क्या है आपके सही होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी क्या है आपका, ये सही होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किन जगहों पर समानांतर सरकार को स्थापना किया गया था? तो मुख्य रूप से समानांतर सरकार का गठन बलिया मुख्य रूप से, सतारा से वाई वी चौहान, मिदनापुर, तामलुक, सतीश सावंत और बलिया से कौन थे, चित्तू पांडे थे। तो ऑप्शन नंबर 1 3 4, तो ऑप्शन नंबर 1 3 4 क्या है, ये सही है आपके लिए। इसके अलावा मैं एक भारत छोड़ो आंदोलन जो कि आपका बचा हुआ है, सविनय अवज्ञा आंदोलन, उसका एक साथ वीडियो आगे बना दूंगा ताकि ये सब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मुख्यतः महात्मा गांधी दो कार्यकालों के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे, केवल एक बार हुए थे। गांधी जी ने 1924 में बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता किया था, बिल्कुल सही है। गांधी जी 1924 में क्या करते हैं, बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। पहला गलत है, दूसरा सही है, तो केवल एक क्या है आपका, ये सही होता है वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय कांग्रेस का विभाजन हुआ जिसके परिणाम स्वरूप नरम दल और गरम दल में विभक्त हो जाता है। जैसे हम बात करें वर्ष 1907 में एक अधिवेशन होता है, सूरत अधिवेशन, सूरत अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता कौन करता है, जिसकी अध्यक्षता करते हैं मुख्य रूप से रास बिहारी बोस, रास बिहारी घोष, ठीक है। रास बिहारी घोष क्या करते हैं, इसकी अध्यक्षता करते हैं। इस समय क्या चल रहा था भारत में, जब 1905, 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा की गई थी, बंगाल विभाजन, और इसी बंगाल विभाजन के विरोध में चालू किया गया था बंग भंग आंदोलन और स्वदेशी आंदोलन। तो स्वदेशी आंदोलन को भारत के अलग-अलग क्षेत्र पर पहुंचाने के लिए एक काम किया गया था, जिसका कारण ये था सूरत अधिवेशन पे कि दो हिस्से में गुट बढ़ गया था, क्योंकि 1905 से पहले जो कांग्रेस चल रहा था वो कहलाता था आपका मुख्य रूप से उदारवादी, 1905 से 1919 तक चलने वाला क्या कहलाता है आपका उग्रवादी। तो यहाँ पे आप देखे होंगे तीन व्यक्ति का नाम आता है, लाल बाल पाल, लाल बाल पाल आपका विपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय और बाल गंगाधर तिलक और अरविंदो घोष। उन लोगों ने क्या किया था, इस बंगाल के स्वदेशी आंदोलन को भारत के अलग अलग क्षेत्रों में क्या किया था, विस्तार किया था। तब ये जो अधिवेशन होता है जिसमें विवाद हो जाती है, तब ये दो भागों में टूट जाता है, एक नरम दल टूटता है और एक आपका गरम दल के रूप में टूट जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन के अनुसार देखोगे तो स्वदेशी आंदोलन सही है, क्योंकि ये 20 में हुआ था, ये आपका 30 में हुआ था, ये 42 में हुआ था और ये आपका ये सही है, कारण यही था आपका, ठीक है। वहां पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देशबंधु की उपाधि के संबंधित क्या है, मतलब पूछा जा रहा है कि देशबंधु की उपाधि किसको दिया गया था। तो देशबंधु के रूप में कौन जाते हैं, चितरंजन दास को जाना जाता है। जैसे कि लोकमान्य की उपाधि बाल गंगाधर तिलक को दिया जाता है, उसी प्रकार ये आपका एक उपाधि किनका, सी आर दास का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 किससे संबंधित है? इसका भी आंसर आप ही लोग को देना है कि ये जो समझौता हुआ था किन से संबंधित है, याद रखेंगे वाला भी, ठीक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का गठन, जब खिलाफत आंदोलन चलते रहता है तो उसके लिए भारत के मुसलमानों के द्वारा, अली बंधुओं के द्वारा एक गठन किया जाता है सितंबर 1919 में मुख्यतः, जिसकी अध्यक्षता अक्टूबर 1919 में क्या किया जाता है, गांधी जी को दी जाती है। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग का गठन जो किया जाता है। बंगाल विभाजन 1905, कांग्रेस का सूरत अधिवेशन 1907। तो यहाँ पे उपर्युक्त घटनाओं का सही कालानुक्रम क्या है ये पूछा गया है। तो यहाँ पे देखो आप मुख्य रूप से अगर ये हिस्सा आप देखेंगे तो सबसे पहला कौन सा आएगा आपका, ये वाला, ये दूसरा और ये आपका तीसरा। तो यहाँ पे देखो दो तीन एक, दो तीन एक, तो ऑप्शन नंबर डी क्या है आपका, ये सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लखनऊ समझौते के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लखनऊ समझौता वर्ष 1916 पे हुआ था, सही है ये, ठीक है। इसके तहत कांग्रेस ने मुस्लिमों के लिए पृथक चुनाव क्षेत्रों को स्वीकार कर लिया था, ये भी सही है। समझौते ने कांग्रेस के मध्यम मार्गी उग्रपंथीय अर्थात उदारवादी, उदारवादी और उग्रवादी मुस्लिम लीग के लिए संयुक्त राजनीतिक मंच प्रदान किया, ये भी सही है। वर्ष 1916 जहां पे होता है क्या, लखनऊ अधिवेशन, लखनऊ अधिवेशन, ये मुख्य रूप से परिणाम किसका था, जब मुख्य रूप से एक होम रूल आंदोलन की शुरुआत हो जाती है बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट के सहयोग के द्वारा, जिसके परिणाम स्वरूप एक अधिवेशन होता है लखनऊ अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष, क्योंकि अधिवेशन के अध्यक्षता पूछी जाती है, अंबिका चरण मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार ये होते हैं, जिसमें मुख्य रूप से अभी 1907 में मैंने बताया कि कांग्रेस दो भाग में बढ़ जाता है, आपका नरम दल और आपका गरम दल, दोनों एक हो जाएंगे फिर से, नरम दल और आपका एक गरम दल। साथ साथ मुस्लिम लीग जो है क्या है, इसी में शामिल हो जाता है, क्योंकि मुस्लिम लीग घोषणा जारी किया जाता है जो भी स्वराज के लिए लड़ेगा उसका साथ देंगे। लेकिन 1909 में मुस्लिम लीग के लिए क्या जारी हो चुका है, पृथक निर्वाचन प्रणाली, अर्थात यहाँ पे शामिल करना इनको कांग्रेस के द्वारा उनके पृथक निर्वाचन क्षेत्र को स्वीकार करने वाली बात होती है। तो ऑप्शन नंबर 1 2 3 क्या है आपका, ये सही सिद्ध होता है। तो ये क्या है आपका, सही हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, संतावन की क्रांति के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का किन प्रांतों से चयन किया गया था? वर्ष अठारह में क्रांति हुआ था, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। कोशिश करेंगे आपके लिए स्पेशल संतावन की क्रांति पे एक वीडियो उपलब्ध करवाएं, ताकि आपको एक ही वीडियो में संतावन की क्रांति के कारण, उसका विस्तार, नेतृत्वकर्ता, उसके स्वरूप और उसके परिणाम सभी आपको एक ही वीडियो में उपलब्ध हो जाएगा, ठीक है। तो संतावन की क्रांति के परिणाम क्या हुआ था, अठारह अधिनियम आया था, जिसके तहत यहाँ पे मुख्य रूप से जो गोरखा सैनिक थे या सिंध या पंजाब वाले थे उनको ज्यादा अधिक मात्रा में क्या की गई थी, भर्तियां की गई थी। तो वहां पे देखो ऑप्शन पे गोरखा, सिख और पंजाब प्रांत, ये क्या था, वहां से सिखों या सैनिकों को वहां पे शामिल किया गया था।
मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके आने वाले एग्जाम के लिए क्या होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। इसी प्रकार आप हमारे udaan ias के चैनल में बने रहेगा, आपके लिए हमेशा उपलब्ध वीडियो करवाते रहेंगे हम लोग। तब तक के लिए धन्यवाद।